नहीं है? चलो, जय हिंद। कल तीन संसदीय समितियां देखी थी जो वित्त से संबंधित थी। पहली कौन सी थी आपकी? प्राकलन या अनुमानित या anumaan samiti, दूसरी लोक लेखा और तीसरी प्राकलन, इसी को क्या कहा जाता है? anumaan samiti, estimate committee. दूसरा आपका लोक लेखा, लोक लेखा समिति और चौथा तीसरा सरकारी उपक्रमों के लिए समिति। इसका कार्य क्या था? अनुमानों की जांच। इसका काम सी ए जी की तीन रिपोर्ट्स जो थी उनकी क्या करना? जांच करना। और ये पब्लिक सेक्टर यूनिट्स की क्या, पब्लिक सेक्टर यूनिट्स की लेखाओं की क्या करना? जांच करना। और पी एस यू से संबंधित सी ए जी की रिपोर्ट की क्या करना? जांच करना। हमने देखा था prakkalan samiti में कितने सदस्य? तीस सदस्य। बेटा कितने सदस्य? तीस सदस्य। और ये तीस सदस्य कहाँ से आते हैं आपके? ये तीस के तीस सदस्य आपके लोकसभा से आते हैं। इसके बाद इसमें कितने सदस्य थे आपके? बाईस। बाईस में से पंद्रह लोकसभा और सात राज्यसभा। इसमें कितने? बाईस। पंद्रह कहाँ? लोकसभा और सात कहाँ? राज्यसभा। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं थी, ये हमने कल देखा था। अब जो मेन है हमारी वो तो ये तीन समितियां ही हैं। इसके अलावा संसद में और भी कुछ समितियां होती, तदर्थ समिति, अन्य समितियां, विभाग से संबंधित समितियां। अच्छा, संसद में सोचो आप कितने सारे काम होते हैं। कभी नियम से संबंधित काम होते हैं, फिर आपको पता होगा कि खान पान भी संसद में कैंटीन भी है, फिर आपको ये भी पता होगा कि संसद के सभी सदस्यों को एक आवास प्रोवाइड कराया जाता है उनके रहने के लिए, उनको गाड़ी प्रोवाइड कराई जाती है आने जाने के लिए। तो ये सब की देखरेख कौन करता है? अब इनके लिए लोग तो लगेंगे ना। कोई प्राइवेट कंपनी है क्या जिसको काम दिया गया है कि कोई प्राइवेट कार की कंपनी उसको बोला गया कि हाँ आपको एक एक कार संसद के सदस्यों को देना है, ऐसा है क्या? नहीं है। या कोई घर सीधे बोल दिया कि ये घर आपका है। हर चीज मैनेज होती है कि कौन सा हाउस किसको अलॉट किया जाएगा, कौन कौन सी फैसिलिटी किसको प्रोवाइड की जाएगी, क्या किसी को कोई फैसिलिटी कम तो नहीं है, क्या किसी को कोई फैसिलिटी ज़्यादा तो नहीं है, क्या इनका दुरुपयोग तो नहीं हो रहा है। इन सबके लिए सदन में क्या बनाई गई है? संसद में समितियां बनाई गई हैं। तो ये समितियां बहुत ही सरल हैं, आपको नाम पढ़ने से ही समझ में आ जाएगा कि इन समितियों का नाम क्या हो, काम क्या होता है। इसको पढ़ाने का रीजन सिर्फ ये है कि आपको ये पता हो कि सदन की हर एक कार्य के पीछे एक समिति का हाथ होता है। मतलब हर एक काम एक बॉडी करती है, कोई व्यक्ति विशेष उस काम की देखरेख नहीं करता है। वरना हमारे दिमाग में सवाल आते हैं कि प्रस्ताव तो हमें पता है पर ये चीजें कैसे चलती हैं, है ना। अगर हमारे संसद में फोटो लगी, आप यहाँ तक सोचिए, अगर संसद भवन में हमारे हॉल में या जहाँ पर मीटिंग्स होती हैं या हमारा जो लोकसभा का हॉल है वहां यदि किसी की फोटो लगी हुई है तो फोटो लगाई किसने, किससे पूछकर लगाई और उसी व्यक्ति की फोटो क्यों लगाई। आप सोचिए, इसके लिए भी एक समिति होती है कि संसद भवन में कहाँ सजावट के लिए कुछ करना है, संसद भवन में कहाँ किसकी फोटो को हटाना है, निकालना है, इन सब के लिए क्या होती है, एक समिति होती है। कैंटीन में खाना क्या बनेगा, कैसा बनेगा, उसकी गुणवत्ता क्या होगी, हर चीज के लिए क्या होती है, एक समिति होती है। कोई व्यक्ति विशेष नहीं होता है कि बोल दिया गया कि आपकी हमने एक भर्ती निकाली है, ये व्यक्ति का काम है केवल संसद भवन की सुंदरता को बनाए रखना और फोटोज की देखरेख करना, कौन सी लगाना है कौन सी निकालना है, ठीक है। इन सब के लिए होती हैं कमिटीज। तो उन्हीं कमिटीज पे हमें आज चर्चा करनी है, बहुत मुश्किल नहीं है, केवल एकदम हंसी खेल में टॉपिक आपका हो जाएगा। सबसे पहले पहली समिति आपकी विभागों से संबंधित स्थायी समितियां। स्थायी मतलब जो समितियां कभी भी भंग नहीं होती। अब मैं आपको एक चीज बता दूं, जो अभी तक आपने तीन समितियां पढ़ी थी, prakkalan samiti, lok lekha samiti और सरकारी उपक्रमों की समिति, इनका ये स्थायी समितियां नहीं है, ये हर एक वर्ष में बनती हैं। एक वर्ष के बाद क्या होती हैं, फिर से नई समिति बनती, मतलब उनका कार्यकाल कितना हुआ तीनों का। ये तीनों समितियां जो हैं आपकी, इन तीनों समितियों का कार्यकाल है आपका सिर्फ एक वर्ष, क्योंकि वित्त से ही तो संबंधित है, budget से ही तो संबंधित है, इसलिए इनका कार्यकाल कितना है, एक वर्ष। परंतु कुछ समितियां जो परमानेंट है, स्थायी है। मैंने आपको बताया था मंत्रालय, मंत्रालय क्या होता है पता है? उन मंत्रालयों के अंडर में क्या होते हैं, विभाग होते हैं, डिपार्टमेंट्स होते हैं। उन मंत्रालयों के क्या होते हैं, डिपार्टमेंट्स। उन डिपार्टमेंट्स की इस, कम, वो आपकी स्थायी समितियां होती हैं। क्या होती हैं? जो हमेशा उस डिपार्टमेंट के लिए काम करती हैं। तेरहवीं लोकसभा तक प्रत्येक स्थायी समिति में पैंतालीस से अधिक सदस्य होते थे, जिसमें से तीस सदस्य कहाँ से आते थे, लोकसभा से, और पंद्रह सदस्य कहाँ से, राज्यसभा। अब हमें इससे कुछ लेना देना नहीं है, क्योंकि ये कब था, तेरहवीं लोकसभा तक, तो तेरहवीं लोकसभा तो ये चल नहीं रही है। अब हमें यहाँ देखना है कि जुलाई दो हज़ार चार में विभागों में स्थायी समितियों का पुनर्गठन किया गया और ऐसी प्रत्येक समिति में अब कितने सदस्य होते हैं, तो विभागों से संबंधित स्थायी समितियों में कितने सदस्य होते हैं, इकतीस सदस्य होते हैं स्थायी समितियों में। इक्कीस सदस्य कहाँ से आते हैं, ये तो सिंपल हो गया, इक्कीस कहाँ से आए, तो बचे कितने, तो दस, तो दस कहाँ से, दस आपके आते हैं राज्यसभा से। ये विभागों के कार्य देखती हैं और विभागों की क्या होती हैं, स्थायी समितियां होती हैं। कितने मेंबर्स, इकतीस, इकतीस में इक्कीस कहाँ से और दस कहाँ से, राज्यसभा से आते हैं, जिनमें इक्कीस सदस्य, ये हमने देख लिया।
इन समितियों के क्षेत्राधिकार में आने वाले मंत्रालय विभागों के संदर्भ में निम्न प्रकार के कार्य ये समितियां करती हैं। अब देखते हैं कौन से काम। अनुदानों की मांगों पर क्या करना। अब अनुदान कौन मांगता है? ये मंत्रालय मांगते हैं, और इन मंत्रालय के अंतर्गत कौन मांगते हैं? विभाग मांगते हैं। और इन विभागों के लिए क्या बनाई गई हैं? समितियां, जो इस मांगे गए अनुदान पर क्या करती है? विचार करती है, या ये विचार करती है कि कितने अनुदान की आवश्यकता है और कितने अनुदान हमें मांगना चाहिए। इस पर विचार कौन करती है? उन विभागों से संबंधित स्थायी समितियां। ऐसे विधेयकों की जांच करना जो राज्यसभा सभापति या लोकसभा अध्यक्ष द्वारा यथास्थिति सौंपे गए हों, अर्थात इन विभागों की समितियों को ऐसे विधेयकों की जांच, विधेयक मतलब समझते हो, विधेयक मतलब बिल्स, ऐसे बिल्स की जांच करना जो या तो उन्हें राज्यसभा के सभापति ने सौंपे हैं कि आप इसकी जांच कीजिए, या तो उन्हें लोकसभा के अध्यक्ष ने सौंपे हैं कि आप इसकी क्या कीजिए, जांच कीजिए। वार्षिक प्रतिवेदनों पर क्या करना, अच्छा प्रतिवेदन मतलब क्या होता है? रिपोर्ट, एनुअल रिपोर्ट पर क्या करना, विचार करना। सभा में प्रस्तुत राष्ट्रीय आधारभूत नीति संबंधित दस्तावेज राज्यसभा के सभापति या लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा समिति को सौंपे गए हो तो उन मामलों पर क्या करना, विचार करना। अर्थात ऐसे मामले जो राज्यसभा के सभापति और लोकसभा के अध्यक्ष को सौंपे गए हैं जो राष्ट्रीय आधारभूत नीति से संबंधित हैं, उन पर क्या करना, विचार करना। ये समितियां संबंधित मंत्रालय विभागों के दिन प्रतिदिन के प्रशासन के मामलों पर विचार नहीं करती, याद रखना। इनका काम डेली के काम पर ध्यान देना नहीं है। विभागों से संबंध स्थायी समिति प्रणाली प्रशासन पर संसदीय निगरानी रखती है। इनके कार्य केंद्र बिंदु होते हैं कार्यपालिका के क्रियाकलापों की दिशा तय करने वाली दीर्घ अवधि की योजनाएं, नीतियां। अर्थात ये केवल दीर्घ अवधि की योजनाएं और क्रियाकलापों पर क्या करते हैं, विचार करते हैं। ये दिन प्रतिदिन के काम पे ध्यान नहीं देते। और विचार करने के बाद क्या करते हैं, क्या करते हैं विचार करने के बाद? ये रिपोर्टों की भी जांच करते हैं और उस मंत्रालय से संबंधित जानकारियां संसद को क्या करवाते हैं, प्रोवाइड कराने का काम करते हैं। और इनका सबसे मेन काम क्या है, अनुदानों की मांग पर विचार करना। तो हर आपके मंत्रालय और विभाग की एक समिति होती है और वो समिति उस मंत्रालय से संबंधित, उस विभाग से संबंधित प्रतिवेदनों की, बिल्स की और विधेयकों की क्या करती है, जांच करती है। क्लियर है? इसके बाद कितने सदस्य हैं इसमें? इकतीस, इक्कीस कहां से और बचे कितने कहां से? राज्यसभा से। ठीक है। कार्य मंत्रणा समिति, मंत्रणा, ये तो मंथरा टाइप दिख रहा है, मंथरा समझ गए ना, कौन मंथरा?
केकई की दासी थी ना, बहन नहीं थी ना। अच्छा, दहेज में आई थी ना वो तो। पहले दहेज में नौकरानी और नौकर चलते थे, पता है। अब जब राजकुमारी जैसा जीवन होगा, मायके में ससुराल में वो नहीं मिल पाया तो क्या करते थे दहेज में? तो ऐसे बनो। अब देखो आज के समय में तो ये आप कर नहीं सकते, आज के समय में आपके घर वाले आप ही को नौकर समझते हैं, तो बोल रहे हैं हम ही नौकर को दे रहे हैं, है ना। तो इससे बेहतर क्या है कि सरकारी अधिकारी बन जाओ। जहां जाओगे एक शेफ आपको मिलेगा, एक माली आपको मिलेगा, एक कार धोने वाला मिलेगा और एक ड्राइवर भी मिलेगा। तो ये दहेज ज्यादा अच्छा हुआ ना। तो सरकार से दहेज प्राप्त करना है हमें, ठीक है। अब घर वाले तो देने से रहे, घर वाले तो अब बहुत ज्यादा प्रो हो चुके हैं हमारे। घर वाले बोलते लड़का भी ऐसा ढूंढना जो दहेज की अब डिमांड ना करे, ठीक है। दहेज सही है गलत है? हाँ, लड़कों से पूछो, ये जितने अभी ये कांस्टेबल और फॉरेस्ट निकाले हैं ना, ये सब एस्टिमेट बना रहे होंगे कि अच्छा इतना तो पक्का हो चुका है हमारा। चलिए, मंत्रणा समिति यह सिफारिश करना कि सरकार के उन विधायी और उन कार्यों पर जिसे अध्यक्ष सभा के नेता के परामर्श से समिति को सौंपने का निर्देश दें, चर्चा करने के लिए कितना समय नियत किया जाए। देखो इसमें यह बोला जाता है कि पहली चीज तो सिफारिश करती है, पहले आप इतना ध्यान रखिए, सिफारिश करती है उन विधायी कार्यों पर या उन विधि से संबंधित कार्यों पर जिसे अध्यक्ष या सभा के नेता के परामर्श से समिति को सौंपने का निर्देश। किस समिति को? विधायी से संबंधित ऐसे कार्य जो या तो अध्यक्ष ने या सभा के नेता ने किसे सौंपे हो, कार्य मंत्रणा समिति को सौंपे हो, उन पर चर्चा करना और उन पर चर्चा करने के लिए कितना समय नियत करना है, इसका क्या करना, परामर्श देना। समिति स्वयं भी सरकार से सिफारिश करती है कि वह विषय विशेष सभा में चर्चा के लिए प्रस्तुत करे और ऐसी चर्चाओं के लिए समय नियत करने की सिफारिश कर सकती है। अर्थात ये समिति किसी विषय को सरकार के समक्ष रख सकती है और बोलती है कि आप सदन पर इस पर क्या कीजिए, चर्चा कीजिए, और चर्चा के लिए समय कितना होगा ये भी कौन, ये समिति डिसाइड कर सकती है। कार्य मंत्रणा समिति। विशेष अधिकार समिति। विशेष अधिकार किसके पास होते हैं सदन में? सदन में विशेष अधिकार किसके पास होते हैं? सिर्फ अध्यक्ष? सभी के सभी सदस्यों के पास है विशेष अधिकार तो अपने अपने। सभा अथवा उसके किसी सदस्य अथवा किसी समिति के सदस्य के विशेष अधिकार के भंग किए जाने से संबंधित प्रत्येक प्रश्न की जांच करना। कोई भी सदस्य बोल सकता है कि मुझे सदन ने ये शक्ति दी है परंतु मेरे से ये शक्ति छीनी गई है या मेरे विशेष अधिकारों को क्या किया गया है, हनन किया गया है। तो अगर ऐसा प्रश्न उठता है तो उन प्रश्नों की क्या करना, जांच करना। उसे सभा अथवा अध्यक्ष द्वारा सौंपा जाता है विशेष अधिकार समिति को। प्रत्येक मामले के तथ्यों को ध्यान में रखते हुए इस बात का निश्चय करना कि क्या विशेष अधिकार भंग किया गया है और अपने प्रतिवेदन में इस संबंध में सिफारिश करना। अर्थात संसद में जब भी विशेष अधिकार भंग होते हैं किसी व्यक्ति विशेष या सदस्य विशेष के, तो उसकी उन प्रश्नों की जांच करना और उस पर अपनी क्या सौंपना, रिपोर्ट सौंपने का काम विशेष अधिकार समिति करती है। अब देखो इसमें डेफिनेशन बताने की जरूरत नहीं पड़ती क्योंकि इसमें नाम ही में क्या लिखा है, अर्थात किसकी रक्षा करती है ये, जांच करती है ये, विशेष अधिकार की जांच करती है। सभा की बैठकों में बैठकों से सदस्यों की अनुपस्थिति संबंधी समिति। अच्छा, जो हमारे सदस्य हैं लोकसभा राज्यसभा के, वो जब चाहे एब्सेंट हो सकते हैं जितने भी दिनों के लिए, क्या ऐसा हो सकता है? नहीं हो सकता ना। सभा की बैठकों से अनुपस्थित की अनुमति प्राप्त करने के लिए सदस्यों के सभी प्रार्थना पत्रों, या आप इसको बोल सकते हो अपनी भाषा में क्या, टू the सभापति I am suffering from fever, है ना, टू the सभापति होगा ना, अब टू the principal तो है नहीं यहाँ पे। इन एप्लीकेशंस पर विचार करना और ऐसे प्रत्येक मामले की क्या करना, जांच करना जिसमें कोई सदस्य साठ दिन या इससे अधिक समय तक बिना अनुमति के सभा की बैठकों से अनुपस्थित रहा हो। तो क्यों रहे आप, वजह बताइए उसकी, आप उसका कारण बताइए। हर चीज की क्या की जाती है, जांच। भाई आप आप सदस्य बने क्यों लोकसभा राज्यसभा के, घर में बैठने के लिए या फॉर्च्यूनर में घूमने के लिए? नहीं ना, आप सदन में बैठकर जनता के लिए काम करने के लिए बने, तो आप अनुपस्थित बिना वजह नहीं हो सकते। होंगे तो एक समिति है उसके लिए, वो समिति उसकी क्या करेगी, जांच करेगी। हर चीज के लिए एक समिति है। आचार संबंधी समिति, अब आचार वो वाला मत समझ लेना आप लोग, ठीक है। सदस्यों के आचार मतलब होता है आचार संहिता वाला आचार। आचार मतलब बोलते हैं ना कि आपके आचार अच्छे होने चाहिए, मतलब आपके नैतिक गुण अच्छे होने चाहिए, आचरण, आचरण, ठीक है, तो हम इसको आचरण संबंधी बना देते हैं। सदस्यों के नैतिक तथा सदाचार व्यवहार की क्या करना, निगरानी करना, जो कि हमें देखने बहुत कम मिलता है। वैसे एक चीज है कि केंद्र में तो अब इसको बहुत अच्छे से देखा जा रहा है, परंतु अभी भी कुछ राज्य सरकारें हैं जहां पर ये आचरण हमें देखने को अच्छे से नहीं मिलता है, जो अपशब्दों का उपयोग भी कर देते हैं विधानसभा में बैठकर या एक दूसरे पर कुछ फेंक भी देते हैं, तो ये गलत चीज़ है, है ना, ये गलत आचरण कहलाता है। सदस्य के अनैतिक व्यवहार के संबंध में अथवा उसके संसदीय व्यवहार से संबंधित की गई प्रत्येक शिकायत की क्या करना, जांच करना और उपयुक्त समझी जाने वाली सिफारिशें करना। ऐसे नियम बनाना जो ये बताएंगे कि क्या अनैतिक माना जाएगा, ठीक है। संसद में ऐसे नियमों को बनाना जो बोला जाएगा कि अगर आपने ऐसा किया तो इसको क्या माना जाएगा, अनैतिक। या मैंने बोल दिया कि अगर कोई व्यक्ति, मान लीजिए मैं इस समिति का सदस्य हूँ और मैं नियम बना रहा हूँ, तो मैंने बोला कि जब कोई दूसरा सदस्य बात करेगा उस बीच में खड़े होकर कुछ बोलना या उस पर कुछ फेंक कर मारना क्या माना जाएगा, अनैतिक माना जाएगा। तो वो मैं नियम में लिख दिया, अगर आपने ऐसा किया तो आप उसकी जांच होगी, फिर आपके विरुद्ध क्या की जा सकती है, कोई भी। अब कार्रवाई कैसे की जाती है, अध्यक्ष उन्हें क्या कर देते हैं, सदन से इतनी बैठकों तक के लिए निलंबित कर देते हैं कि बेटा अब तुम घर में बैठो, घर में फेंका फाकी करो चीजों की, ठीक है। हमारे यहाँ तो थप्पड़ पड़ जाते हैं, सोचिए जनता के प्रतिनिधियों को थप्पड़ पड़ जाते हैं, एक प्रतिनिधि दूसरे प्रतिनिधि को जड़ देता है कान के नीचे, ये हमारे यहाँ व्यवस्था है।
ठीक है, बहुत खराब व्यवस्था है कुछ चीज़ों की। तमिलनाडु में जयललिता पे भी बहुत गलत तरीके से उनके साथ विधानसभा भवन में वो किया, कृत्य किया गया था, आपको यूट्यूब में देखने मिलेगा। उस दिन उन्होंने ये चीज़ बोली भी थी और बाद में वो क्या बन के आती हैं, उसी विधानसभा भवन में मुख्यमंत्री बनकर आती हैं, तब वो सबको सिखाती हैं। उन्होंने पर किसी को नहीं मारा है, है ना। समिति जहां भी आवश्यक समझे सदस्य के अनैतिक व्यवहार से संबंधित मामलों सहित आचार संबंधी मामलों पर स्वप्रेरणा से विचार, स्वप्रेरणा से विचार करना मतलब क्या होता है कि जब अध्यक्ष और सभापति ने नहीं बोला तब भी अपने मन से वो उस संबंध में क्या कर सकती है, विचार कर सकती है तथा उसकी जांच कर सकती है और उपयुक्त समझ, समझ समझी जाने वाली सिफारिशें भी कर सकती हैं। तो आचार संबंधी समझ गए, जो किससे संबंधित है, नैतिक और अनैतिक से संबंधित है। फिर आती है महिलाओं को शक्तियां प्रदान करने वाली समितियां। कितनी, एक तो आयोग है महिलाओं के लिए, सोचो महिलाओं के लिए क्या क्या है, पुरुषों का कोई, कोई सोचता है कभी महिलाओं के लिए महिला आयोग, पुरुष आयोग सुना है? होना चाहिए, क्यों होना चाहिए? पुरुषों पे अत्याचार नहीं होते हैं, सबसे ज्यादा समाज पुरुषों पे अत्याचार करता है। देखो महिला परेशान है पुरुषों से, ठीक है, महिलाओं पे जितने भी अत्याचार हैं उसमें नब्बे परसेंट पुरुष रिलेटेड होते हैं, है ना। पर पुरुषों से तो पूछो कि पुरुषों पर अत्याचार कौन करता है। पुरुषों पे तो महिलाएं भी अत्याचार करती हैं, समाज भी अत्याचार करता है, परिवार भी। मेरे ऊपर नहीं होते बेटा, मैं केवल एग्जाम्पल बता रहा हूँ, मैं पुरुषों की बात रख रहा हूँ आप लोगों के सामने। पुरुष आयोग बनना चाहिए, मेरा कहना ये कि उनकी शिकायतें भी सुनी जानी चाहिए। आज धमकियां मिलती है पुरुषों को, दहेज प्रथा में फंसा देंगे तुमको, होते हैं, या फिर आपको डोमेस्टिक वायलेंस में फंसा देंगे। भले पुरुष एकदम गऊ हो, गाय समान हो, पर पुरुष के ऊपर केस चल रहा है क्या, बीवी पे हाथ उठाने का। ये दयनीय स्थिति है आज भारत के पुरुषों की, ठीक है। महिलाओं को शक्तियां देखो, राष्ट्रीय महिला आयोग द्वारा प्रस्तुत प्रतिवेदनों पर विचार करना और इस बात की सूचना देना कि संघ, राज्य, क्षेत्र प्रशासन सहित केंद्रीय सरकार के अधिकार क्षेत्र में आने वाले मामलों के संबंध में महिलाओं की स्थिति दशा सुधारने के लिए केंद्रीय सरकार द्वारा क्या उपाय किए जाने चाहिए। वो ये कह रहा है कि प्रशासन सहित केंद्रीय सरकार के ऐसे क्षेत्राधिकार जहां पे किसका क्षेत्र आता है, केंद्र सरकार का आता है, क्योंकि हम बात यहाँ संसद की कर रहे हैं, विधानसभा की नहीं कर रहे हैं। तो ऐसे क्षेत्रों में किसकी, महिलाओं की स्थिति और दशा सुधारने के लिए केंद्रीय सरकार क्या उपाय कर सकती है, ये बताती है। महिलाओं को सभी मामलों में समानता, उचित दर्जा और प्रतिष्ठा दिलाने हेतु केंद्रीय सरकार द्वारा किए गए उपायों की क्या करती है, जांच। महिलाओं के लिए व्यापक शिक्षा तथा विधायी सेवाओं और अन्य क्षेत्रों में पर्याप्त प्रतिनिधित्व के लिए केंद्रीय सरकार द्वारा किए गए उपायों की जांच। इसमें आपको प्रतिनिधित्व के लिए सरकार रिजर्वेशन देती है महिलाओं को, है ना, तैंतीस परसेंट रिजर्वेशन देती है कि आप आइए सेवाओं में, निकायों में बैठिए, जॉब कीजिए। महिलाओं के लिए कल्याण कार्यक्रमों के कार्यक्रम के बारे में क्या करना, सूचित करना, ऐसे अन्य मामलों की जांच करना जो समिति को उपयुक्त लगे अथवा इसे सभा या अध्यक्ष द्वारा दिए गए हो वो कार्य करने के लिए, तो ऐसे मामलों की भी ये जांच करती है। कुल मिलाकर सदन में बैठकर महिलाओं के लिए क्या करना, काम करना, केंद्र सरकार को बताना कि आप इस क्षेत्र में काम कर सकते हो, और केंद्र सरकार ने महिलाओं के लिए जो कानून बनाए उनकी क्या करना, जांच करना, इसके लिए समिति बनाई गई है। इन सारे नोट्स को आप बिल्कुल ऐसे इतना मत लिखना, हेडिंग डालना, या अगर आपको समझ में आ गया तो केवल क्या कर, ये बस लिख लेना, ठीक है, कि ये अन्य समितियां हैं, और अगर जो समितियों में प्रॉब्लम आती है उसको साइड में छोटा सा लिख लो, पर पूरे नोट्स मत बनाना, इतना सब लिखने की जरूरत नहीं है। फिर आती गैर सरकारी सदस्यों के विधेयकों तथा संकल्पों संबंधी समिति। गैर सरकारी सदस्य मतलब जो मंत्री परिषद में सदस्य नहीं है। गैर सरकारी सदस्यों के विधेयक तथा संकल्पों के लिए समय नियत करना, ये भी तो बोलते हैं ना कि हमें भी तो मौका दो विधेयक को रखने का, हमें भी तो मौका दो बात को रखने के लिए। संविधान में संशोधन करने वाले गैर सरकारी सदस्यों के विधेयक की लोकसभा में उनको पेश किए जाने से पहले जांच होती है, और ये जांच कौन करता है? गैर सरकारी सदस्यों के लिए जो समिति है। और गैर सरकारी सदस्यों के लिए ऐसे विधेयक जिनमें सभा की विधायी क्षमता को चुनौती की गई है उसकी भी जांच करना। मतलब आप सदन की विधायी क्षमता को क्या कर रहे हैं, चुनौती दे रहे हैं, मतलब आप जिस विधि के अनुसार सदन चल रही है आप उस पर क्वेश्चनिंग कर रहे हैं, सवाल उठा रहे हैं, तो इस पर भी, ऐसे विधेयकों पर भी क्या करते हैं, जांच करते हैं। फिर आती है अधीनस्थ विधान संबंधी समिति। इस बात की जांच करना और सभा को प्रतिवेदन देना कि क्या जो सदन में सारी कार्यवाही हो रही है वो नियम विनियम के अंतर्गत हो रही है या नहीं। यही चीज है, विनियम, नियम, उपनियम, उपविधि आदि बनाने के लिए संविधान द्वारा प्रदत्त अथवा संसद द्वारा प्रत्यायोजित शक्तियों का प्रयोग कार्यपालिका द्वारा उस प्रत्योजन के अंतर्गत समुचित रूप से किया जा रहा है या नहीं। ये सब छोड़ दो, सिंपल कि सदन में कार्यपालिका जो भी कार्य कर रही है वो नियम के भीतर रहकर करे जा रहे हैं या नहीं, इसकी जांच कौन करता है? विधान संबंधी, अधीनस्थ हटा देता हूं मैं, विधान संबंधी समिति। अब समझ में आएगा, जो देखती है कि हर चीज विधि से संबंधित और विधि के अनुसार चल रही है या नहीं। इसके बाद अगली समिति आपकी आवास समिति। आवास मतलब आपका घर, होम, शानदार घर मिलते हैं हमारे सदस्यों को, लोकसभा, राज्यसभा। लोकसभा के सदस्यों के आवास से संबंधित सभी प्रश्नों पर क्या करना, विचार। दिल्ली में सदस्यों के निवास स्थानों तथा हॉस्टलों में उपलब्ध कराई जाने वाली आवास, खाद्य, चिकित्सा सहायता आदि संबंधी सुविधाओं तथा अन्य सुख सुविधाओं की देखरेख करना। कमाल की सुख सुविधाएं मिलती हैं। संसद सदस्यों के वेतन तथा भत्ते संबंधी संयुक्त समिति। अब नाम से क्लियर है क्या काम करती होगी ये, वेतन भत्तों से संबंधित और पेंशन से संबंधित काम करती है। संसद भवन परिसर में खाद्य प्रबंधन समिति, खाना पीना।
खाना पीना और भोजन और डिनर और जो भी चीज़ खाने पीने में यूज़ होती है सबकी देखरेख ये समिति करती है। देखो, संसद भवन परिसर में स्थित रेलवे खान पान इकाइयों द्वारा उपलब्ध कराए जाने वाले खाद्य पदार्थों की दरों में क्या, दरों मतलब दर मतलब पदार्थों की दरों में संशोधन। संसद भवन परिसर में रेलवे खान पान इकाई चलाने के लिए दी जाने वाली राज सहायता, ये रेलवे शब्द क्यों आ रहा है, रेलवे हटाओ आप। सदस्यों को उत्कृष्ट कैंटीन सेवा का प्रावधान और अन्य संबंधी मुद्दों पर जांच करना। कुल मिलाकर आपने देखा होगा जब सदन की कार्यवाही चलती है तो वो सफेद ड्रेस में घूमते रहते हैं और जो भी ऑर्डर होता है वो ला कर देते हैं उनके टेबल पर वहाँ पे, है ना। मतलब कितना सीरियस मुद्दा चल रहा है यहाँ पे, महिलाओं की सुरक्षा की बात चल रही है और आप कोल्ड कॉफ़ी ऑर्डर करते हो, तो ये अच्छा लगता है क्या? मतलब एकदम गर्म माहौल है सदन का और सैंडविच आ रहा है वहाँ पर। हाँ, ऐसे फिर कर, ऐसी कभी वहाँ बैठकर नहीं खाते हैं, सदन की भी एक गरिमा होती है, वरना फिर वहाँ पे हमें सदस्य पिज्जा तोड़ते हुए दिखते हैं और सामने कैमरे लगे रहते हैं, तो ऐसा नहीं होता। पानी वगैरह चाय वगैरह आ जाती है, ठीक है। राष्ट्रीय नेताओं द्वारा राष्ट्रीय नेताओं तथा संसद सदस्यों की ये देखो तस्वीर प्रतिमा स्थापित किए जाने संबंधी, देखो केंद्रीय कक्ष में यदि जगह उपलब्ध है, यानी कहीं जगह खाली है, यदि जगह उपलब्ध नहीं है तो संसद भवन परिसर में अन्य किसी स्थान पर राष्ट्रीय नेताओं संसद सदस्यों की तस्वीर लगाए जाने के प्रस्ताव करती है। संसद भवन तथा संसद भवन परिसर के किसी अन्य भाग में राष्ट्रीय नेताओं संसद सदस्यों की प्रतिमाएं लगाने के संबंध में बाहरी संगठन और व्यक्तियों की तस्वीर तथा प्रतिमा की स्वीकृति। अब बाहरी संगठन इसलिए बोला गया है क्योंकि अब जैसे कि मैं आपको एग्जांपल दूं, नेल्सन मंडेला ना कभी भारत के थे, ना भारत के नागरिक हैं, ना ही कभी उन्होंने कोई सदन के सदस्य रहे लोकसभा, परंतु उन्होंने ककरार कार्य ऐसे किए हैं कि उनकी प्रतिमा लगाई जा सकती है, उनकी फोटो लगाई जा सकती है। जिन स्थानों पर ऐसी हमारा सेम चीज उनके साथ भी है। कौन? महात्मा गांधी भारतीय हैं बेटा, भारतीय हैं महात्मा गांधी, मदर टेरेसा, ठीक है। ऐसा मत करो, गांधी जी आज ऊपर से देख रहे हैं, मत करो ऐसा। जिन स्थानों पर तस्वीर तथा प्रतिमाएं लगाई जा सकती हैं उसके बारे में और अन्य कोई कदम उठाए जाने के बारे में जिससे कि संसद भवन को और भी ज्यादा खूबसूरत बनाया जा सकता है, इन मामलों पर विचार करती है ये समिति। क्लियर है? संसद भवन परिसर में सुरक्षा बनाने के काम कौन करती है? अब इनमें ज्यादा समय खराब नहीं करती। सुरक्षा से संबंधित जांच पड़ताल है, विचार करना, परामर्श रखना, ये कौन करती है? सुरक्षा संबंधी समिति।
लोकसभा सदस्यों के कदाचार की जांच संबंधी समिति। यह समिति लोकसभा सदस्य के कदाचार और उसके द्वारा संसदीय विशेष अधिकार और सुविधाओं का दुरुपयोग करने के मामलों जिनके बारे में लोकसभा अध्यक्ष से समय समय पर मामले प्राप्त होते हैं उसकी क्या करती है, जांच करती है और प्रत्येक मामले में कार्यवाही की सिफारिश करती है और इसे अध्यक्ष को प्रस्तुत करती है। साथ ही यदि समिति उपयुक्त समझती है तो इस बात पर भी गौर करती है कि किसी सदस्य के किन किन कृत्यों को कदाचार माना जाएगा और ऐसे कदाचार के मामलों में की जाने वाली कार्रवाई के बारे में सिफारिश करती है। समिति आमतौर पर अध्यक्ष द्वारा किसी मामले को भेजे जाने के एक महीने के भीतर रिपोर्ट प्रस्तुत करने का प्रयास करती है। ये कदाचार से संबंधित है, ठीक है। तो ये है संसद की। इसके अलावा बहुत सारी समितियां, लगभग पचास समितियां। अब पचास पचास समितियां तो हम बनाए, पानी लाने की समिति, welcome करने की समिति, अब हर समिति तो हम नहीं पढ़ सकते ना, है ना। तो ये चीजें जो इंपॉर्टेंट थी वो मैंने आपको बता दिया, इसलिए बता दिया क्योंकि आपको बस इतना पता चल जाए कि संसद के प्रत्येक कार्य के लिए एक कमेटी होती है और वो कमेटी उस कार्य की देखरेख करती है, इतना पता होना चाहिए। संसद में हर काम ऐसे ही नहीं होते, अपने आप में बहुत बड़ी बॉडी है इंडियन पार्लियामेंट, और इंडियन पार्लियामेंट की हर एक चीज, अब जैसे आपने देखा ना कि एक तस्वीर भी अगर बदलनी है या लगानी तो उसके लिए भी क्या बनाई गई है, कमेटी बनाई गई। ऐसा नहीं कि कोई भी घूम रहा है सदस्य, सदस्य का मन किया, राहुल गांधी जी किसी दिन आते हैं बोलते हैं यहाँ मेरी फोटो लगाओ, ये जगह खाली है, अच्छा नहीं लग रहा है खाली खाली, ऐसा नहीं होता, ठीक है। वहाँ जो फोटो लगाती है वो कमेटी डिसाइड करके लगाती है। तो ये क्लियर है आपको? इसमें कुछ मुश्किल चीज़ तो वैसे है नहीं, पर अगर नहीं आया हो समझ में तो आप बता सकते हो। है कोई प्रॉब्लम? नहीं? चलो, जय हिंद।